हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का study 5.6 में। तो आज के इस वीडियो में देखिए आप सभी लोगों को गुणनखंड के प्रश्न बताएंगे, तीन टाइप के प्रश्न बताएंगे, तो आप इनको ध्यान से समझिएगा। पहला टाइप का प्रश्न देखिए, x square plus eight x plus सोलह लिखा हुआ है, इसका आपको गुणनखंड ज्ञात करना हो तो सबसे पहले देखिए x के सामने जब कोई भी संख्या न लिखी हो तो लास्ट वाले यानी सोलह को हमें इस प्रकार से तोड़ना है कि जोड़ने पर कितना आठ आ जाना चाहिए। जैसे यहाँ पर सोलह लिखा हुआ है, सोलह को आप तोड़ेंगे तो चार गुणे चार करेंगे, चार गुणे चार करेंगे, चार चौक कितना होता है, सोलह हो जाता है। अब इसी चार को आपको जोड़ना पड़ता है, चार धन चार करेंगे तो चार चार कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। मैंने क्या बोला, सोलह को आपको इस प्रकार से तोड़ना है कि जोड़ने पर क्या उनको आठ आना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने सोलह को तोड़ा और चार धन चार किया तो कितना आया, आठ आ गया। बस इसी चीज़ की आपको नीचे वाले की ज़रूरत होती है। अब जहाँ पर एट एक्स लिखा हुआ है वहाँ पर आप क्या इस फोर को आप फोर एक्स लिखेंगे और इस फोर को भी आप क्या फोर एक्स लिख देंगे। तो four x plus four x कितना हो जाएगा, एट एक्स हो जाएगा। तो चलिए इसे अब आप सॉल्व करते हैं। यहाँ पर देखिए एक्स स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर लिखेंगे, प्लस का चिन्ह बनाएंगे, एट एक्स की जगह पर हमें four x plus four x लिखना है तो यहाँ पर हम लिख लेंगे फोर एक्स प्लस क्या फोर एक्स। अब देखिए इनको आप जोड़ेंगे कितना आ जाएगा, एट एक्स आ जाएगा। आगे देखिए प्लस सोलह लिखा हुआ है तो प्लस सोलह लिख लेंगे। इतनी चीज़ें आपके रफ के लिए है। अब हम इन्हें सॉल्व करेंगे, x square plus four x, और यहाँ पर देखिए फोर एक्स प्लस सोलह लिखा हुआ है तो हम दोनों में क्या कॉमन इनमें बनाएंगे और इसमें भी क्या कॉमन खोजेंगे। तो x square plus four x में कॉमन क्या है, यहाँ पर देखिए इनमें कॉमन बनेगा और फोर एक्स प्लस सोलह इसमें कॉमन आपको देखना है। तो इसमें देखिए कॉमन जो है आपका एक्स बनेगा। कॉमन वही चीज़ होता है जो दोनों में होता है। यहाँ पर देखिए एक्स दो बार है, एक्स स्क्वायर का मतलब एक्स दो बार है और यहाँ पर एक्स फोर एक्स लिखा हुआ है तो यहाँ पर एक्स एक बार में है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, एक्स को कॉमन ले लेंगे। जब एक्स कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पर दो बार एक्स था तो एक एक्स कैंसिल हो जाएगा तो एक्स बचेगा। प्लस का चिन्ह बनाएंगे, एक्स से एक्स को काट देंगे तो यहाँ पर प्लस सिर्फ फोर बचेगा। अब यहाँ पर देखिए फोर एक्स प्लस सोलह में आपको कॉमन खोजना है तो यहाँ पर देखिए चार आपका कॉमन बन जाएगा। क्यों? क्योंकि चार देखिए इसको भी काट देगा, चार को, और चार सोलह को भी काट देगा। तो हम क्या प्लस चार कॉमन ले लेंगे। जब कॉमन ले लेंगे तो चार कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर यक्स बचेगा और चार से हम सोलह को काट देंगे, चार चौक कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। अब देखिए इस ब्रैकेट में यक्स प्लस फोर आया है, इस ब्रैकेट में भी यक्स प्लस फोर आया है, तो आप क्या करेंगे, यक्स प्लस फोर को आप कॉमन ले लेंगे। जब आप यक्स प्लस फोर को कॉमन ले लेंगे तो यक्स प्लस फोर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा, यक्स बचेगा। यहाँ पर भी यक्स प्लस फोर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर प्लस फोर बचेगा। यही आपके क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
एक ब्रैकेट में आपका x प्लस फोर आया है, दूसरे ब्रैकेट में भी आपका x प्लस फोर ही आया है। तो फाइनली यही इस प्रश्न का क्या होगा, उत्तर होगा। अब देखिए इसी प्रश्न को थोड़ा अलग तरीके से पूछ देता है, कभी कभार x की जगह पर आपको यम लिख देगा, y लिख देगा या कुछ भी लिख देगा। उस प्रश्न को भी आपको सॉल्व करते हैं। दूसरा प्रश्न है यम को पावर टू प्लस ग्यारह यम प्लस चौबीस लिखा हुआ है। अभी देखिए पहले प्रश्न में आपको यहाँ पर यक्स का पावर टू दिखाई दे रहा था, यहाँ पर यक्स लिखा रहता था, लेकिन अब यहाँ पर यम लिखा हुआ है। तो इस प्रश्न को भी हम उसी तरह से सॉल्व करेंगे। काफ़ी लोग ऐसे प्रश्नों को भी देखकर क्या छोड़ देते हैं कि ये अलग टाइप का है। यहाँ पर आप क्या करेंगे, जब यम के सामने कोई भी संख्या ना हो तो हमें लास्ट वाला यानी 24 को इस प्रकार से तोड़ना है कि जोड़ने पर कितना ग्यारह आना चाहिए। 24 को तोड़ेंगे हम, देखिए 8 गुणे अगर आप 3 करेंगे तो 8 त्रिक कितना होता है, 24 होता है। और 8 और 3 को अगर आप जोड़ेंगे, 8 धन 3 करेंगे तो 8 3 कितना होता है, 11 होता है। तो यहाँ पर देखिए 11 यम लिखा हुआ है, तो इसे हम क्या eight m plus three m लिख देंगे, यानी ग्यारह यम की जगह पर हमें eight m plus three m लिखना है। तो इसे हम सॉल्व कर लेते हैं। यम को पावर टू है तो यम को पावर टू लिखेंगे, प्लस का चिन्ह लाएंगे। ग्यारह यम की जगह पर हमें eight m plus three m लिखना है, तो यहाँ पर हम eight m plus three m लिख लेते हैं। लास्ट में प्लस चौबीस है तो प्लस हम चौबीस लिख लेंगे। अब देखिए क्या करना है, हमें m power two plus eight m में कॉमन खोजना है और यहाँ पर थ्री एम प्लस चौबीस में कॉमन खोजना है। तो हम कॉमन खोज लेते हैं। यहाँ पर देखिए यम दो बार है, यहाँ पर यम एक बार है, तो यम क्या हो जाएगा, जो दोनों में हो वही कॉमन होता है। तो यहाँ से हम एक यम कॉमन ले लेंगे। तो यहाँ पर दो यम था तो एक यम ही बचेगा क्योंकि एक यम कैंसिल हो जाएगा। यहाँ से हम यम से यम को काट देंगे तो यहाँ पर प्लस कितना होगा, एट बचेगा। अब यहाँ पर देखिए थ्री एम है, यहाँ पर प्लस चौबीस है, यहाँ पर यम है लेकिन यहाँ पर यम नहीं है तो यम कॉमन नहीं होगा। तीन देखिए तीन खुद को भी काट देगा, तीन चौबीस को भी काट देगा, तीन कॉमन हो जाएगा। प्लस तीन हम कॉमन ले लेंगे तो यहाँ से तीन से तीन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर सिर्फ यम बचेगा, प्लस के चिन्ह लाएंगे। तीन से हम चौबीस को काटेंगे, तीन आठ कितना होता है, चौबीस होता है। अब यहाँ पर देखिए यम प्लस एट आया है, यहाँ पर यम प्लस एट आया है। जो संख्या पहले ब्रैकेट में आई हो वही अगर दूसरे में आ, आ जाए तो समझ लीजिए आपका कैलकुलेशन सही हो रहा है। यहाँ से आप क्या करेंगे, यम प्लस एट दोनों में है तो यम प्लस एट हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। जब यम प्लस एट कॉमन ले लेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर सिर्फ सिर्फ क्या यम बचेगा, यहाँ पर भी यम प्लस एट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर क्या प्लस थ्री बचेगा। तो एक ब्रैकेट में देखिए आपका यम प्लस एट आया है और दूसरे ब्रैकेट में यम प्लस थ्री आया है। यही इस प्रश्न का फाइनली क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब देखिए मैं आपको ऐसा प्रश्न बताता हूँ, अगर यम के सामने कोई संख्या लिखी हो तो उसे कैसे सॉल्व करेंगे। तीसरा प्रश्न है टू एक्स स्क्वायर प्लस ग्यारह एक्स प्लस चौदह लिखा हुआ है। जब इस तरह से कोई आपको सवाल दिखाई दे, यानी यक्स के सामने संख्या लिखी हुई हो जैसे दो, तो इस दो का हमें क्या करना है, इस लास्ट में यानी चौदह के साथ क्या गुणा करना है। जब दो का गुणा हम चौदह में करेंगे कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो जाएगा। तो अब देखिए हमें अट्ठाईस को इस प्रकार से तोड़ना है और यहाँ पर प्लस का चिन्ह है तो जोड़ने पर ग्यारह आना चाहिए। तो हम चौबीस अट्ठाईस को तोड़ लेते हैं, सात गुणे हम क्या चार करते हैं तो सात चौक कितना होता है, अट्ठाईस होता है। और सात और चार को अगर हम जोड़ते हैं, सात चार कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा। अब यहाँ पर ग्यारह एक्स लिखा हुआ है तो यहाँ पर हम क्या उसकी जगह पर seven x plus four x लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे सॉल्व कर लेंगे। टू एक्स पावर टू है तो यहाँ पर हम टू एक्स का पावर टू लिखेंगे, प्लस का चिन्ह लाएंगे। ग्यारह एक्स की जगह पर हमें seven x plus four x लिखना है तो यहाँ पर हम सेवन एक्स प्लस क्या फोर एक्स लिख लेंगे। लास्ट में प्लस चौदह है तो प्लस हम क्या चौदह लिखेंगे। ये चीज़ें आपकी रफ के लिए हैं। अब इन्हें हम सॉल्व करेंगे। Two x square plus seven x में कॉमन खोजेंगे और फोर एक्स प्लस चौदह में कॉमन खोजेंगे। तो यहाँ पर देखिए कॉमन क्या होगा, एक्स यहाँ पर भी है, एक्स यहाँ पर भी है, तो एक एक्स हम क्या करेंगे, कॉमन ले लेंगे। यहाँ पर देखिए कितना बचेगा, दो बचेगा, दो लिख लेंगे। यहाँ पर एक्स दो बार है तो एक एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर एक ही एक्स बचेगा तो टू एक्स बन जाएगा। प्लस का चिन्ह लाएंगे, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा तो प्लस सेवन बचेगा। अब देखिए इसमें कॉमन क्या है, अब इसमें देखिए कॉमन आपका एक्स नहीं है क्योंकि यहाँ पर एक्स है लेकिन चौदह के पास एक्स नहीं है। अब हम क्या करेंगे, दो कॉमन बनाएंगे। दो देखिए चार को भी काट देगा, दो चौदह को भी काट देगा। जब हम प्लस दो कॉमन ले लेंगे तो दो से चार में भाग देंगे, दो दूना कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। यहाँ पर एक्स बचेगा तो टू एक्स बन जाएगा। दो से चौदह को काटेंगे, दो सत कितना होता है, चौदह होता है। अब यहाँ पर देखिए इस ब्रैकेट में टू एक्स प्लस सेवन आया है, इस ब्रैकेट में भी टू एक्स प्लस सेवन आया है। तो हम क्या करेंगे, टू एक्स प्लस सेवन को क्या कॉमन ले लेंगे। जब टू एक्स प्लस सेवन को कॉमन ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पर क्या बचेगा, एक्स बचेगा। Two x plus seven common लिए हैं तो ये भी कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर क्या बचेगा, प्लस दो बचेगा। तो एक ब्रैकेट में आपका टू एक्स प्लस सेवन आया है और दूसरे में एक्स प्लस टू आया है। यही इस प्रश्न का क्या हो जाएगा, फाइनली आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के प्रश्न देखिए गुणनखंड के इसी तरह से सॉल्व किए जाते हैं। बहुत सारे तमाम बहुत प्रकार के गुणनखंड के प्रश्न हैं, धीरे धीरे मैं आपको वीडियो में बताता जाऊंगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, धन्यवाद।